नारियल के तेल में बहुत सारे गुण होते हैं, हमारे बालों के लिए, हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। पर गर्मियों में इसे कैसे लगाएं ताकि हमारी स्किन ग्लो करने लगे, पिगमेंटेशन दूर हो जाए और हमारी स्किन टाइट हो जाए। आज मैं एक बिल्कुल नया तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिससे आपकी स्किन भी मेरी जैसे हो जाएगी। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है और कैसे इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले एक बाउल लेंगे, इसके अंदर एक चम्मच नारियल का तेल लेंगे। यहाँ पे मैं एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल ले रही हूँ जो कि बिल्कुल प्योर होता है। आपके पास जो भी नारियल का तेल है वो ले सकते हैं। यहाँ पे दूसरी चीज़ जो मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ वो है ग्लिसरीन। और ग्लिसरीन जो होता है लोग जानते ही नहीं है इसके बारे में, सिर्फ सर्दी में यूज़ करते हैं, पर इसे आप गर्मी में भी यूज़ कर सकते हैं कम क्वांटिटी में। तो मैंने यहाँ पे बिल्कुल हाफ टी स्पून डाला है ग्लिसरीन। तीसरी चीज़ जो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ वो है शहद। और शहद मैं यहाँ पे बढ़िया वाला शहद यूज़ कर रही हूँ जो कि बिना चीनी का होता है, ओरिजिनल रॉ हनी है ये। अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप चेक कर लीजिएगा। अगली चीज़ जो मैं यहाँ पे ले रही हूँ एलोवेरा जेल। यहाँ पे मैं मार्केट वाला यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो जो घर का होता है उसे जेल निकाल के आप मिक्सी में ग्राइंड करके वो भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट यहाँ पे मैं मार्केट वाला यूज़ कर रही हूँ और जो मैंने यूज़ किया इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे सारी चीज़ों को हमने मिक्स कर लिया है। अब मैंने दो बाउल और लिए हैं। इस पूरे मिक्सचर को मैं तीन पार्ट्स में डिवाइड कर रही हूँ क्योंकि जो आज हम पैक लगाने वाले हैं इसमें चार पार्ट होने वाले हैं। तीन मैं आपको दिखा रही हूँ और चौथा मैं बताऊँगी जब मैं करूँगी। तो तीन में हमें क्या करना है, पहले में थोड़ा सा चावल का आटा इसमें मिलाना है क्योंकि इससे हम स्क्रब तैयार करेंगे। चावल का आटा स्किन लाइटनिंग ब्राइटनिंग में मदद करता है, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स को रिमूव करता है, डेड स्किन को रिमूव करता है और स्किन में शाइन लाता है। साथ ही आपकी स्किन को टाइट करने में भी मदद करता है। अब जो दूसरा वाला है उसे एज इट इज़ छोड़ देंगे और तीसरे वाले में मैं मिला रही हूँ मुल्तानी मिट्टी। अभी जो मुल्तानी मिट्टी होती है वो गर्मियों के लिए बहुत ही बढ़िया होती है। जो भी एक्स्ट्रा ऑयल आपके चेहरे से निकलता है उसे अब्जॉर्ब कर लेती है। एक्ने की, पिंपल्स की, दानों की प्रॉब्लम है वो भी ठीक हो जाती है। थोड़ी सी मैं इसमें हल्दी डाल रही हूँ। यहाँ पे मैंने वाइल्ड टर्मरिक यानी कि कस्तूरी हल्दी का इस्तेमाल किया है। आप घर वाली हल्दी भी इस्तेमाल कर सकते हैं पर कम क्वांटिटी में। अब सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद आप इसमें थोड़ा सा पानी या फिर रोज़ वाटर मिला सकते हैं, पर मैं इसमें थोड़ा सा एलोवेरा जेल और मिला रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो पानी, अगर गुलाब जल है आपके पास तो वो मिलाएंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये हमारा पैक तैयार हो गया। चलिए इसे कैसे यूज़ करना है वो भी मैं बताती हूँ।
तो यहाँ पे मेरे फेस पे कोई भी चीज़ नहीं लगी है, फिर भी मैं अपने फेस को क्लीन करूँगी। अगर आपने फेस वॉश किया है तो भी आपको ये स्टेप करना है। तो सबसे पहले मैंने एक मेकअप रिमूविंग पैड लिया है, आप कॉटन भी ले सकते हैं। इसे मैंने हल्का सा नारियल के तेल में डिप किया है और इससे मैं अपने फेस को क्लीन करूँगी। जो भी हल्का फुल्का मेकअप रह गया है वो सारा इससे रिमूव हो जाएगा। ऑयल और गंदगी, सारी पसीना वगैरह सब इससे निकल जाता है, बहुत अच्छे से क्लीनिंग होती है। ये देखिए, तो हल्के फुल्के लिपस्टिक भी रह गई थी, वो भी सारी निकल गई है और मैंने अपने गर्दन को भी, अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन कर लिया है। तो नारियल का तेल बहुत सारी चीज़ों में यूज़ होता है, इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। अब जो हमने स्क्रब तैयार किया था चावल के आटे वाला, वो हम इस तरह से अपने चेहरे पे लगाएंगे और इससे हमें हल्की हल्की मसाज करनी। आज हम कर रहे हैं नारियल के तेल से फेशियल। कभी आपने सुना नहीं होगा और ना ही पार्लर में किया जाता है। पार्लर वाले तो आपसे हज़ारों रुपए चार्ज कर लेते हैं और वही रिज़ल्ट देते हैं जो आप इससे पा सकते हैं। मैं ऐसी बहुत सारी नेचुरल चीज़ों से, घर की चीज़ों से फेशियल करती हूँ और मेरे चैनल पे आपको बहुत सारे फेशियल वीडियो मिल जाएंगे। मैं कभी भी पार्लर नहीं जाती हूँ और इन्हीं नेचुरल चीज़ों से अपना फेशियल करती हूँ। तो यहाँ पे हल्की हल्की मसाज करनी है आपको, जहाँ पे भी आपको लगता है कि यहाँ पे मेरे ब्लैक हेड्स हैं और वाइट हेड्स हैं या फिर मेरे टैनिंग हो गई है या फिर मेरे पिगमेंटेशन है, आपको वहाँ पे हल्का हल्का ज़्यादा रब करना है। वैसे बिल्कुल हल्के हाथ से करना है क्योंकि थोड़ा सा खुरदरा लगेगा आपको, जिससे क्या होता है कि बहुत अच्छे से आपके ओपन पोर्स क्लीन हो जाते हैं। तो इसे करने के बाद ये देखिए, मैं आपको एक बार क्लीन करके दिखाती हूँ। वैसे इसे हमें धोना है खाली पानी से, तो काफ़ी अच्छे से हमारे जो ओपन पोर्स हैं वो क्लीन हो जाते हैं, गंदगी निकल जाती है अंदर से ओपन पोर्स से। और यहाँ पे मेरे वो है वाइट हेड्स, तो मैं यहाँ पे हल्का सा ज़्यादा स्क्रब कर रही हूँ ताकि वाइट हेड्स भी निकल जाए। नाक के पास ब्लैक हेड्स होते हैं तो वो भी निकल जाते हैं। तो मैंने खाली पानी से अपने चेहरे को धो लिया है, कोई फेस वॉश, कोई साबुन का इस्तेमाल आपको नहीं करना है। तो यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे से शाइन आ गई है क्योंकि जो गंदगी है हमारे फेस से वो बहुत अच्छे से निकल चुकी है। अब जो हमने सिंपल वाला छोड़ा था जिसमें और कोई चीज़ नहीं मिलाई थी, उससे हमें फेशियल मसाज करनी है। और बहुत ही अच्छा, मतलब हाथ में छूने पे ही इतना बढ़िया लग रहा था, मैं बता नहीं सकती आपको। ऐसा लग रहा था कोई महंगी क्रीम मैं अपने चेहरे पे लगा रही हूँ। इससे आपको ऐसे मसाज करनी है जैसे मैं कर रही हूँ। स्टेप्स आप ध्यान से देख लीजिएगा। वीडियो की स्पीड मैंने थोड़ी तेज़ रखी है ताकि वीडियो लंबा ना हो जाए। तो आपको ये सारी चीज़ें धीमे धीमे करनी है, सारे स्टेप कम से कम एक स्टेप जो है वो दस बार करना है अपने फेस पे। फेशियल मसाज हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़रूरी होती है, इससे ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है और यहाँ पे मैं साइड में देखिए किस तरह से ऊपर को उठाते हुए कर रही हूँ, क्योंकि जैसे जैसे एज हमारी बढ़ती है ना, यहाँ से चेहरा नीचे लटकने लगता है, स्किन लटकने लगती है। तो इस तरह से जब ऊपर को उठाते हुए आप मसाज करेंगे ना तो आपकी स्किन फिर से टाइट होना शुरू हो जाएगी। और आप खुद देख सकते हैं मेरी स्किन काफ़ी टाइट हो गई। मैं डेली इस तरह से मसाज करती हूँ अपने चेहरे पे और काफ़ी फ़र्क मुझे नज़र आ रहा है मसाज करने से। तो इस क्रीम को लगाने के बाद आपको कम से कम पाँच मिनट और ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट आपको ये मसाज करनी है। उसके बाद खाली पानी से चेहरे को वॉश कर देना है। तो यहाँ पे मैंने चेहरे को वॉश कर लिया है। अब हमारा पैक बाकी रह गया है। इस पैक को मैं इस तरह से अप्लाई करूँगी अपने पूरे चेहरे पे और पूरी गर्दन पे।
ज़रूरी नहीं है ये पैक आप सिर्फ तब अप्लाई करें जब ये फेशियल करें। आप ये पैक वैसे भी बनाकर अगर अपने चेहरे पे इस्तेमाल करते हैं तो आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा ग्लो आने वाला है। रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो दाग धब्बे, पिगमेंटेशन, एक्ने, पिंपल्स की प्रॉब्लम भी आपकी धीरे धीरे कम हो जाएगी। तो मैं इसे वैसे भी इस्तेमाल करती हूँ और जब भी मैं ये फेशियल करती हूँ तब भी मैं इस तरह से इस्तेमाल करती हूँ। तो यहाँ पे पूरा जो पैक है वो मैंने इस तरह से लगा लिया है, गर्दन पे भी लगा लिया ताकि मेरी गर्दन भी साफ़ हो जाए। मैं इसे सूखने के लिए छोड़ दूँगी। और यहाँ पे देखिए पैक बहुत अच्छे से सूख गया है। अब मैं इसे खाली पानी से वॉश करके आती हूँ। तो कोई फेस वॉश वगैरह का आपको इस्तेमाल नहीं करना है। फेस को मैं अच्छे से सुखा लूँगी बिल्कुल हल्के हाथों से। और यहाँ पे फेशियल करने के बाद आप मेरे चेहरे पे ग्लो देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया ग्लो आया है। स्किन बहुत अच्छे से क्लियर नज़र आ रही है, पूरी साफ़ हो चुकी है, चमक आ गई है चेहरे पे। तो आप इसे रेगुलर यूज़ करेंगे तो आप बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलने वाला है। अब अगला जो स्टेप है वो हल्का सा मैंने नारियल का तेल लिया हाथों में और इस तरह से चेहरे पे लगा के इसे छोड़ देंगे ताकि हल्की फुल्की भी अगर ड्राइनेस आई होगी इसको लगाने के बाद तो वो चली जाएगी और बहुत अच्छी शाइन आ जाती है। और जब मैंने इस फेशियल को किया और घर में सबसे पूछा, सबने बोला क्या लगाया है जो चेहरा इतना चमक रहा है। तो अगर आज का ये फेशियल वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा।